हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। स्टूडेंट, इस वीडियो में हम देखेंगे यूपी बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि यह क्लास टेंथ केमिस्ट्री के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में दो नंबर में आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पहला क्या है, अम्ल का जलीय विलयन क्यों विद्युत का चालन करता है? जैसे कि आपको पता होगा कि अम्ल क्या होता है, जैसे अम्ल हो गया एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो जब हम अम्ल को यानी एच सी एल को पानी में डालते हैं तो वह क्या होता है, अपने आयनों में टूट जाता है, यानी कि एच पॉजिटिव और सी एल निगेटिव हो जाता है। तो उसी के वजह से आयनों के द्वारा हमारा जो होता है विद्युत का प्रवाह होता है। तो आप आंसर में क्या लिखेंगे, अम्ल का जलीय विलयन आयन देता है। आयन मतलब जैसे कि आप जब एच सी एल को पानी में मिलाएंगे तो H प्लस देगा और सी एल निगेटिव देगा। प्लस है ये हमारा पॉजिटिव आयन है और जो सी एल माइनस है ये हमारा निगेटिव आयन है। तो वही विलयन में आयन देता है तथा विलयन में प्रवाह आयनों के द्वारा होता है, इसलिए अम्ल जलीय विलयन में विद्युत का चालन करता है। इस प्रकार से आंसर को लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या है, H प्लस आयन की सांद्रता का विलयन की प्रकृति पर क्या प्रभाव पड़ता है? आंसर है H प्लस आयन की सांद्रता से विलयन की अम्लीयता अधिक हो जाती है। किसी भी विलयन में H प्लस जितना अधिक होगा विलयन की अम्लीयता उतनी ही अधिक होती जाती है। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, C A O C L two यौगिक का प्रचलित नाम क्या है? जो सूत्र है इसको किस नाम से जाना जाता है? विरंजक चूर्ण यानी ब्लीचिंग पाउडर इंग्लिश में बोले तो। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, कठोर जल को मृद करने के लिए किस सोडियम यौगिक का उपयोग किया जाता है? तो कठोर जल क्या होता है, कठोर जल का फार्मूला होता है डी टू ओ। तो इसको मृदु जल बनाने के लिए हम धोने का सोडा यूज करते हैं, यानी वॉशिंग सोडा यूज करते हैं मृदु जल बनाने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र लिखिए। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो होता है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको दो नंबर में एग्जाम में अवश्य ही आते हैं, जो कि यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्लास्टर ऑफ पेरिस का। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, question number five very very most important question है, जो कि इस प्रकार के क्वेश्चन हमारे बोर्ड एग्जाम में दो नंबर में आते हैं। आपको सिर्फ सूत्र लिखने रहते हैं, यदि ये सूत्र आपको पता है तो इसलिए आप लिख सकते हैं। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र होता है C A S O four dot half H two O, यानी पानी जो होता है आधा होता है। तो इस प्रकार से आपको याद करना है। स्टूडेंट, यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जहां से जाके आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ताकि मैं उस पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बना सकूं। स्टूडेंट, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें।